नमस्कार, स्वागत है आपका N27news में। आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। आपको बता दें कि शाहजहांपुर में सपा के प्रशिक्षण शिविर को संबोधित करने पहुंचे सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भाजपा पर निशाना साधा है। प्रशिक्षण शिविर को संबोधित करते हुए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि सभी सपा कार्यकर्ता पूरी ताकत से लोकसभा चुनाव की तैयारी में लग जाएं। उन्होंने कहा कि अगर 2024 में भाजपा फिर से सत्ता में आ गई तो लोगों से वोट देने का अधिकार भी छिन जाएगा। शुक्रवार को पूर्व एमएलसी जायेश प्रसाद की कोठी में आयोजित प्रशिक्षण शिविर में कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने संबोधित किया। उन्होंने कहा कि चुनौतियों का समय है, संविधान खतरे में है, लोकसभा चुनाव को लेकर अभी से पूरी तैयारी कर लें। इस चुनाव में चूकना नहीं है, किसी भी हालत में भाजपा को सत्ता में नहीं आने देना है। कटरा विधानसभा क्षेत्र से सपा प्रत्याशी राजेश यादव और जलालाबाद सीट से प्रत्याशी नीरज मौर्य को गलत तरीके से हरा दिया। अगर चुनाव के दौरान हमारे साथी दूसरे दलों में ना गए होते तो ऐसी स्थिति ना आती। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने तंज कसते हुए कहा कि जिले से तीन तीन मंत्री आते हैं। नौ बार के विधायक और वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना के शहर की हालत हमने देखी है। पूरे शहर की सड़कें खोदी हुई पड़ी हैं, गलियों में कूड़े के ढेर लगे हुए हैं। डेंगू के बढ़ते मामलों को लेकर उन्होंने भाजपा सरकार पर तंज कसा है। कहा कि bjp वाले कहते हैं विश्व गुरु बनेंगे, पहले डेंगू वाला मच्छर तो पकड़ लो। उन्होंने कहा कि शाहजहांपुर में तीन तीन मंत्री हैं, फिर यहाँ के लोगों को उपचार नहीं मिल रहा। राजकीय मेडिकल कॉलेज सिर्फ नाम का है, उसमें गरीब को उपचार नहीं मिल रहा है। सरकारी अस्पताल में एक बेड पर दो दो मरीज भर्ती हैं। अखिलेश यादव ने कहा कि जिस मंत्री के हाथों में खजाने की चाबी है, उनके शहर का ये हाल है। लखनऊ से शाहजहांपुर आते समय रास्ते में हर डिवाइडर पर छुट्टा जानवर घूम रहे हैं। आपको बता दें कि संबोधन से पूर्व अखिलेश यादव ने कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से हाथ मिलाकर उनका हालचाल पूछा। इस दौरान कार्यकर्ताओं से बातचीत में उन्होंने कहा कि सभी मिलकर पार्टी को मजबूती प्रदान करें। बताते चलें कि शाहजहांपुर में सपा के दो दिवसीय प्रशिक्षण शिविर में पहुंचे सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शुक्रवार को कार्यकर्ता और पदाधिकारियों से लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटने का आह्वान किया। प्रशिक्षण शिविर को संबोधित करते हुए उन्होंने भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा। अभी के लिए इतना ही। ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहे सिर्फ N27news, पकड़ हर खबर पर।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।